कि मेडिया का कोई भी अधिकारी कोई भी मीडिया से जड़ाओ आदमी मेरे सामने आए मेरे से बात करे मैं उसे पूछने चाहता हूं कि जो वीडियो उसने दिखाई है हमारे देश की जनता को गुमरा किया है मैं तो इसे एक तरह से बहुत बड़ा जुरूम मानता हूं कि हमा का रुजस्ट ऑस्थे हैं मैं हूँ आपके साथ विशल बजाज सीधी बात लोगों से कर दे हैं क्या है रिय फैक्ट डेरा सचा सोधा का बाबाराम रहीम जी का जानते हैं सीधा लोगों से नमस्कार से अपका नाम दरंबिर साथ क्या कहना चाहेंगे सरा बाबा राम रहीम जी के बारे में डेरा सच्चा सोदा के बारे में जितना भी जादा कह जाए कम है क्योंकि डेरा सच्चा सोदा एक ऐसी सस्ता है जो कि हमारे इंदुस्तान में नी वड़ लाइके कारिया करती है यह जग जाहिर है किसी से चुपवा नहीं है क्योंकि जब भी कोई बड़ा लेवल लेवल पर कोई कारिया होगा तो वो सभी को दिखेगा और डेरा सच्चा सोद्या के जो संत है गुरुमीत नामरे मिस्किन जी इंसा वो अपनी संस्था के द्वारा अ आज बड़े उस पर का जाता है कि गंगा की शफाई होनी चाहिए पर गंगा की शफाई अगर हम देखे राजनीतिक तोर पे तो वो सिर्फ काग्चो तक्षीमीत है पर डेरा सच्चा सोद्या के एक संत गुरुमीत रामरे मिस्किन सही ऐसे संत है जिनके एक आवाज पर उन प्रसासन के द्वारा सासंगत के द्वारा गंगा मेंसे निकाला गया कुड़ा उठाने में एक में इन्ना लगाओ तो आप यह सोच सकते है कि कितना कुड़ा सासंगत ने उसमें से निकालोगा दूसरा मैं उदा अन देना चाहूंगा कि जैसे का हमारे देश को अजाद हार कोई अपना अपना डिंडोरा पीट रहा है राजनीतिक दल पर मैं उनसे पूछना चाहता हूँ क्या उनके आखे बंद थी क्या उनके पास दिमाग नहीं था कि उन्होंने कभी यह नहीं सोचा कि हमारे समाज के अंदर एक किनर समाज रहता है जिसको के दुनिया वारे पूरी नजरों से देखते हैं बुरे बुरे नामों से उनको पुकारते हैं कभी उन्हों ने उसके बारे में सोचा ही नहीं साहिँ उनको अनकी याद भी नहीं आयोगी सोचना तो बहुत दूरी की बात है पर डेरा सच्चा सोधा के संत्त गुरमीतराम रिंसकी जिन से वह या वो प्रमात्मा है कि जिन्होंने उनके बारे में सोचा क्योंकि वो उनके उलाद है इसलिए उनके बारे में सोचा और उनके लिए देखो उन्होंने कोड से केस लड़ा और वो उसमें जीते भी और आज उनको थरड़ जेंडर का दर्जा दिया हुआ है और साथ ही साथ उन हम उसके रहने का, खाने का और उसको समाज में पूरा सम्मान दिलाने का हर संभवकारिया करेंगे और आज देर सिच्चा सोदय के अंदर एक दोनी अजारों की तादाद में किनर समाज से जुड़े हुए लोग हैं जो कि बड़ा खुशी बड़ा जीवन में वेफित करेंगे, और नहुंआ ही अगर हम बात करें, कि हमारे समाज के अंदर एक ऐसी परथा है जिसको साहद सोच करेंrows आनके ख़ड़े हो जाते हैं, जो कि हमारी बेन बेटियों से जुड़ा हुआ है, हमारी माता बेनों से जुड़ा हुआ है, जैसे कि आप देखते हैं, हमारी जेश के अंदर कुछ एरिय ऐसे है, कुछ हिलाक ऐसे है, जहां कि सर्यामुन का सोसन होता है और मैं ये राजनीती को कि जितने भी किसी भी पार्टीशी है और एक के नोलिज में लाना चाहता हूँ कि वो अपनी आखे खोले और देखें कि उन्होंने इस समाज के लिए किया क्या है वो बोट तो मांगने के लिए आ जाते है पर वो अपने आपके अंदर जाके कि उन्होंने आखिर किया क्या देश को दिया क्या आज तक हमारे जितने भी राजनीती के लोग हैं उन्होंने पिछे क्या क्या उन माता बेहनों को लाइंशस बणा के दे दिये कि आप ये देवे पार कर सकती हो मगर डेरह सच्छा सुधा के संथ गुर्मीत राम रिम सिकिंजी इंसा न Isra A. उन माता बैनों के लिए उन बेटियों के लिए खुले उस सतर पर ये भाज उठाईे कि नहीं आप हमारी बैनों बेटियों मातायों आप इस गंदीच चर निकल कराईए है। देरा से चासो दर्बार में आपका इलाज कराया जाएगा आपका पुरा मान समान दिया जाएगा समाज में और जो बेटिया हैं उनका इलाज कराने के बाद अच्छे एजूकेटिड जो बच्चे हैं उनके साथ उनकी शादी कराया जाएगी और उनको एक बड़िया अच्छ सांदर जिंद्गी जीने का मोका दिया जाएगा और वो हुआ भी हमारे सब के सामने है किसी से छुपा हुआ नहीं है यह कि बेसक आज राजिनिती के लोग मूँ फेर ले इस बात से मैं उन लोगों को बिल्कुर सर्याम यह संदेश दिना चाहता हूं कि जो लोग बाबा जी क की तरफ उंगली करते हैं यह बाबा जी को बदनाम करने की कोशिश करते हैं मैं उनको सर्याम यह कहना चाहता हूं कि वह अपने आखे खोले अपने गिरे बान में जाके अपनी आत्मा को ट्रटोडे कि देर सच्चा सोदय के संत ने जो करिया किया है कि उसके एहवान के आत्या मासे गंदगी में से निकल करके आई हैं देर सच्चा सोदय के अंदर और उनका जो है इलाज कराया गया है और इलाज कराने के बाद ही नहीं छोड़ा उनको उनको अपना नाम दिया गया जो कि एक बहुत बड़ी बात है उनको अपना बाप का नाम दिया है संत गु पर परमात्मा का कारिया कभी नहीं रुकता आप जानते हो कि डेरा सच्चा सोदा के संथ की गुर्मीत राम निमस्टी के जिल में जाने से पहले 133 मानवत बलाई के कारिया उन्होंने चलाए वे ते मगर जेल में जाने के बहुत जुद भी उन्होंने अपना कारिया को बंदनियों ने दिया और आज जेल में रहते हुए भी उन्होंने अपना 134 मानवत बलाई का कारिया देश को दे दिया और आज उनकी साथ संगत कर रही है उस कारिया को बड़े जोर सोर से कर रही है और ये करती रहेगी जब तक मैं तो यह कहता हूँ जब तक हमारे जिसम में प्राण है और हमारी साथ से चलती रही है हम उसका देर नहीं दे सकते हमारे धन्या है सत्गुर जी मैं तो कहता हूँ क हम कहीं भी रहे कि हे सत्गुर्व हमेशा हमें अपने चल्ण में लगा के रखना देखे उसके बारे मैं मैं बिल्कुल सपस्ट कर देना चाहता हूं कि मेडिया के द्वारा कुछ फाइफ हैलाई गई हैं यहां महां से कुछ पिक्चरें कठीके गई हैं तस्वीरें कठीके मानता हूं कि जो वीडियो उसने दिखाई है हमारे देश की जनता को गुमरा किया है मैं तो इसे एक तरह से बहुत बड़ा जुरम मानता हूं कि हमारे देश की जनता को जागरी तोड़ना चाहिए और उन मेडिया कर्मियों के उपर ऐसे पिक्चर दिखाने के उस जुरम मे उन पर केस करने चाहिए